तो गाइज मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. तो भाई एक बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है ऑल माइटी Bobby Lashley को लेके। क्या Bobby Lashley WWE से रिलीज हो चुके हैं? अभी 100% श्योर नहीं है भाई, चांसेस 99% है, लेकिन Bobby Lashley अभी रिलीज नहीं हुए हैं। पूरी सिचुएशन क्या है मैं आपको बताता हूँ। बाकी अभी आपने इससे पहले जितनी भी अपडेट सुनी अलग अलग सुपरस्टार्स को लेके कि इनकी डील एक्सपायर हो रही है, उनकी डील एक्सपायर हो रही है, उसी तरीके से लैशली की भी डील एक्सपायर हो रही है। बिल्कुल वर्ज पे फाइटफुल की रिपोर्ट निकल के सामने आई कि लैशली बहुत ही जल्दी फ्री एजेंट बन जाएंगे अगर डब्ल्यू ने उनको एक एक्सटेंशन ऑफर नहीं करा तो। इसके बाद पी डब्ल्यू एन की अपडेट निकल के सामने आई, आप देख सकते हो यहाँ पे बताया गया Bobby Lashley has been removed from W W's internal roster. ना ही सिर्फ इतना बल्कि पी डब्ल्यू एन का ये भी कहना था कि MVP एंड Tamina को भी रिमूव कर दिया गया है डब्ल्यू डब्ल्यू के इंटरनल रोस्टर से, यानी कि लैशली, MVP एंड Tamina तीनों को डब्ल्यू डब्ल्यू रिमूव कर चुकी है अपने इंटरनल रोस्टर से। अब कहानी यहीं पे खत्म नहीं होती है, फाइटफुल की एक और अपडेट आती है लैशली को लेकर। कहा गया यहाँ पे if for some reason an extension with W W is not reached, sources state that Bobby Lashley plans on continuing wrestling. इसके बाद बताते हैं कि किस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू ने इनको अंडर यूटिलाइज करा है रिसेंट कुछ टाइम में। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि अगर Bobby Lashley एक एक्सटेंशन साइन नहीं करते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ, या फिर अदर वे अराउंड देखो अगर डब्ल्यू डब्ल्यू नहीं इनको ऑफर करती है, तो दोनों कंडीशन में लैशली डब्ल्यू डब्ल्यू तो छोड़ ही देंगे, लेकिन वो रेसलिंग नहीं छोड़ने वाले। यानी कि ऐसा नहीं है कि डब्ल्यू डब्ल्यू छोड़ने के बाद लैशली रिटायर हो जाएंगे। हालांकि लैशली की एक एज हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद Bobby Lashley रेसलिंग कंटिन्यू रखने वाले हैं। इसका मतलब है कि किसी और कंपनी में आपको Bobby Lashley देखने को मिलेंगे। अब ये कंपनी टीएनए भी हो सकती है, मोस्ट लाइकली टीएनए होगी मुझे लगता है भाई, because TNA बहुत सारे पुराने रेसलर्स साइन करना चाह रही है, चाह रही है टीएनए की वो ओल्ड वाइब्स आए। हमने देखा कि हार्डी बॉयज़ वहाँ पे प्रेजेंट हैं, तो हो सकता है लैशली या तो टीएनए जाए, नहीं तो एईडब्ल्यू तो है ही है भाई, एईडब्ल्यू ऑप्शन में है। तो अभी के हिसाब से मेन कहानी घुमा फिरा के ये है कि अभी तक लैशली रिलीज़ नहीं हुए हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू ने इनको इंटरनल रोस्टर से कट कर दिया है, तो चांसेस बहुत ज़्यादा, I mean hundred percent chances हैं कि बहुत ही जल्दी न्यूज़ आ जाएगी निकल के सामने कि ऑफिशियली लैशली अब डब्ल्यू डब्ल्यू का पार्ट नहीं है। लेकिन अभी तक ऐसा हुआ नहीं है, इंटरनल रोस्टर से इनको कट करा गया है। क्या पता लास्ट मिनट में एक एक्सटेंशन इनको ऑफर कर दी जाए एंड ये साइन कर ले। लेकिन MVP एंड Tamina का तो आप कंफर्म मानो ये तो जाने ही वाले हैं। लैशली क्योंकि एक बिग नेम है तो अभी भी थोड़ी सी होप है, बहुत थोड़ी सी, लेकिन आप ऑलमोस्ट मान के चलो कि डब्ल्यू डब्ल्यू से चले ही गए हैं। अभी के हिसाब से भाई थोड़ी सी ये टफ डील है डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए एंड डब्ल्यू डब्ल्यू के फैंस के लिए कि दो बड़े talents Tamina and Bobby Lashley company छोड़ के जा रहे हैं, वो भी डब्ल्यू डब्ल्यू के टर्म्स में। डब्ल्यू डब्ल्यू शायद नहीं चाहते कि कंपनी के साथ रहें। बाकी MVP का तो कोई है नहीं भाई, MVP को तो बहुत पहले निकाल देना चाहिए था, अभी क्या इतना लेट क्या कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि CM Punk को लेके, बेस्ट इन the world को लेके। तो भाई CM Punk कल मंडे नाइट रॉ में प्रेजेंट होंगे एंड लगता है कि CM Punk बिल्कुल फुल्ली फिट एंड फाइन होकर प्रेजेंट होने वाले हैं। एक वीडियो निकल के सामने आई है CM Punk की एंड ट्रेनिंग कर रहे हैं यहाँ पे। अब जरा आप इस वीडियो को देखो भाई एंड कमेंट करके बताओ कि आपको कहीं से भी लगता है कि CM Punk injured हैं। ऐसा नहीं लग रहा है कि CM Punk बिल्कुल फ्री हो चुके हैं, I mean बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लियर हो चुके हैं।
अपने फुल आर्म को यूज़ कर रहे हैं प्रॉपर तरीके से। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो भाई ये वही आर्म है जिसमें इंजरी हुई थी। एंड अगर इसमें नहीं भी हुई थी तो भी भाई लेफ्ट वाला भी फ्रीली मूव कर रहा है, राइट वाला तो बिल्कुल परफेक्ट मूव कर रहा है। तो CM Punk भाई अभी के हिसाब से बिल्कुल फुल रेज में ट्रेन कर रहे हैं, ऐसा लगता नहीं कि कहीं से भी वो इंजर्ड हैं। सो I hundred percent believe कि ये मेडिकली क्लियर हो चुके हैं, because I don't think इतना वो अपने आर्म को यूज़ करते हैं अभी से कुछ हफ्तों पहले। अभी के हिसाब से भाई CM Punk को लेकर ये गुड न्यूज़ है, I mean एक गुड साइन है। बाकी मंडे नाइट रॉ में ज़्यादा क्लियर होगा। I believe कि कल के मंडे नाइट रॉ में इनका मैच ऑफिशियल हो जाएगा मैकेंटायर एंड CM Punk का, या फिर बोलो तो भाई ऑलमोस्ट सेट हो जाएगा। एंड then उसके अगले वाले एपिसोड में हमें कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग देखने को मिलेगी जहाँ पे सेथ रॉलिंस इमर्ज होंगे as the special guest referee. ये हो सकता है अभी के हिसाब से CM Punk की फुटेज निकल के सामने आई थी जो कि बहुत अच्छी लगी मुझे, तो मुझे लगा आपके साथ भी शेयर करते हैं, साझा करते हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Cody Rhodes को लेके। Cody Rhodes बनना चाहते हैं यूएस के प्रेसिडेंट। जी हाँ, अभी अभी तो नहीं, लेकिन हाँ वो फ्यूचर में बनना चाहते हैं। अगर आपको नहीं पता, जस्ट अगर आप अनअवेयर हो तो मैं आपको बता दूं कि जो जो बाइडन है करंट यूएस के प्रेसिडेंट, वो इस बार प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। उन्होंने अपने नेम को बैक ले लिया है, वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, यानी कि वो कैंडिडेट नहीं होने वाले हैं। अब इसके बाद लोग इसके ऊपर जोक्स कर रहे हैं, कोई कह रहा है कोडी को खड़ा करो, कोई कह रहा है रॉक को खड़ा करो, ऐसे ऐसे कर रहे हैं लोग। तो ऐसे में कोडी को टैग करके एक बंदा कहता है कि भाई अब तुम्हारा टाइम आ गया है, अब तुमको प्रेसिडेंट बनना है यूएस का। कोडी क्या कहते हैं भाई रिप्लाई करके कहते हैं मे बी वन डे, कहते हैं कि शायद कभी आगे जाके कभी एक दिन आएगा जहां मैं प्रेसिडेंट बनूंगा। तो बेसिकली कहते हैं कि आगे जाके इनके प्लान्स में है प्रेसिडेंट बनना। क्या आपको लगता है कि Cody Rhodes यूएस के प्रेसिडेंट बन पाएंगे? एंड इमेजिन करो भाई कि Cody Rhodes प्रेसिडेंट बन गए, बाद में Cody Rhodes की मुलाकात हो रही है नरेंद्र मोदी से या फिर योगी आदित्यनाथ से, तो कैसा लगेगा? इंडिया के पीएम की मुलाकात हो रही है यूएस के प्रेसिडेंट से अभी से दस साल बाद, अजीब सा ही लगेगा। <laughs> लेकिन अभी के हिसाब से भाई Cody Rhodes इंटरेस्टेड हैं इस चीज़ में। बाकी आपको क्या लगता है कौन ज़्यादा बेटर प्रेसिडेंट रहेगा यूएस का, Cody Rhodes या फिर the people's champion final boss great one the Rock? आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि एक बड़ी न्यूज़ है भाई Seth Rollins and tribal chief Roman Reigns से रिलेटेड। तो भाई सेथ रॉलिंस एक बार फिर से फायर इग्नाइट करते हैं अपनी फ्यूड में जो कि इनकी रोमन के साथ कंटिन्यूसली चलते आ रही है। अभी इनका एक मेगा मैच फाइनल मैच होना बाकी है, पता नहीं वो किस रेसलमेनिया में होगा, लेकिन रेसलमेनिया में होना डिजर्व तो करता है। हिंदुस्तान टाइम्स के साथ बात करते हुए क्या कहते हैं रॉलिंस, मैं आपको बता दूं, आप देख सकते होगे Seth Rollins to Hindustan Times said we have a lot of unfinished business. Roman की बात करते हैं, we have a lot of unfinished business, but most importantly any time you see Rollins versus Reigns on the marquee, you know there's gonna be money involved, you know it's gonna be big business, so when we get back to it it's gonna be huge, it always will. The next chapter in Roman Reigns versus Seth Rollins rivalry will be epic. Rollins यहाँ पे साफ कहते हैं कि जब भी मैं रोमन आपस में भिड़ते हैं तो बहुत प्रॉफिट होता है एंड ये हमेशा का है, यानी कि एक बिग बिजनेस मैच है। कहते हैं कि जब हम वापस इस चीज़ में आएंगे, यानी कि जब वापस मैं रोमन स्क्वायर ऑफ करेंगे तो बिलीव मी वो बहुत मैसिव होगा, it's gonna be huge, it always will. कहते हैं कि हमेशा होता है एंड इस बार भी ह्यूज होगा, यानी कि एक फ्यूचर मैच को ये ओपन रख रहे हैं एंड ये होना भी चाहिए भाई, जिस तरीके से रेसलमेनिया फोर्टी की एंडिंग हमें देखने को मिली।
उसके हिसाब से अगर आप देखो तो एक रेसलमेनिया में रोमन एंड रॉलिंस का मैच तो होना चाहिए एंड एक मेनिया में Roman versus Rollins versus Ambrose होना चाहिए भाई। बस फिर सारी तमन्ना है पूरी, उसके बाद आसानी से हम लोग मर सकते हैं आराम से भाई चैन की सांस लेके। अभी के हिसाब से रॉलिंस ये कुछ कहते हैं अपने नेक्स्ट फ्यूचर मैच के बारे में, जो कि इनका रोमन के साथ आगे जाके होने वाला है। आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि बिगी को लेके। तो भाई डच मेंटल का बिलीव है कि बिगी वापस आएंगे डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर फॉर श्योर, कंपनी के अंदर पक्का वापस आने वाले हैं, ऐसा कुछ कहा है बिगी के बारे में डच मेंटल ने। ये कहते हैं कि देखो भाई बहुत रेयरली होता है कि कोई सुपरस्टार बोल दे कि हाँ भाई अब मैं नहीं आऊँगा तो वो नहीं आए। बेसिकली इनके कहने का मतलब है कि बहुत कम सुपरस्टार है जो कि एक्चुअली में रिटायर होने के बाद रिटायर्ड ही रहते हैं। लाइक हमने देखा स्टोन कोल्ड को भी कि स्टोन कोल्ड का कौन ही जानता था भाई कि स्टोन कोल्ड रेसलमेनिया 38 में कम्पीट करेंगे। स्टोन कोल्ड रिटायर हो चुके थे, वो आए, वो वापस कम्पीट करके गए। शॉन माइकल्स रिटायर हो गए थे, वो सुपर शोडाउन में कम्पीट करके गए। तो बहुत सारे ऐसे टैलेंट्स हैं जो कि रिटायर हो हो के वापस आके कम्पीट करके जाते हैं। इंजरी की बात करोगे तो भाई स्टोन कोल्ड की इंजरी के बारे में कौन नहीं जानता है, लेकिन इसके बावजूद स्टोन कोल्ड कम्पीट करके गए। रॉक भाई अभी इस उम्र में भी कम्पीट कर रहे हैं, तो आप उस चीज़ को देखा एंड उसी का एग्जाम्पल देते हैं डच मेंटल। कहते हैं कि इन्हें बिलीव है भले आज नहीं, अगले साल नहीं, दो साल बाद नहीं, पाँच साल बाद नहीं, छः साल बाद, सात साल बाद कभी तो बिगी वापस आएंगे कंपनी के अंदर, कभी तो कम्पीट करेंगे फिर से। ये डच मेंटल का मानना है एंड मैं अग्री भी करूंगा, मुझे लगता है कि ये चीज़ पॉसिबल है। हमेशा हमने देखी है डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर ये चीज़ कि पॉसिबल हो जाती है। आपको क्या लगता है कॉमेंट करके बताना। फिलहाल गाइज इस वीडियो के लिए बस यही कुछ न्यूज़ अपडेट्स थी। I hope so आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़ अपडेट्स जानने को मिलती रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।